Hello everybody, welcome to Magnet Brains. मैं हूं अनीशा, आपकी अपनी इंग्लिश एडुकेटर, और आज मैं स्टार्ट करने वाली हूँ class 11th की जो आपकी इलेक्टिव बुक है इंग्लिश की, जिसका नाम है woven words, उसका एसे नंबर 7 बोले तो निबंध नंबर 7 स्टार्ट करूँगी मैं, जिसका नाम है bridges. bridges का मतलब होता है पुल, हिंदी में हम बोलते हैं ना पुल से जा रहे हैं, ब्रिज से जा रहे हैं, एग्जैक्टली वही पुल के बारे में हम यहाँ बात कर रहे हैं। लेकिन वो वाला जो पुल जिसके ऊपर हम गाड़ी ले जाते हैं उसकी बात नहीं हो रही। दो चीज़ों के बीच में जब पुल ब्रिज बनता है और वो उन दो चीज़ों को कनेक्ट कर रहा है, कुछ इसी से रिलेटेड आज हम इस चैप्टर में पढ़ेंगे। एंड उससे पहले हम स्टार्ट करते हैं इस चैप्टर के ऑथर के बारे में जानते हैं कि who is the author of this chapter. So the picture you could see on my left hand side is Kumudini Lakhia. यही इस, अ, निबंध की, इस ऐसे की, अ, नरेटर भी हैं और राइटर भी हैं, यानी कि इन्होंने ये पूरा ऐसे लिखा भी है और अपनी मुंह ज़बानी नरेट भी किया है अपनी लाइफ की पूरी स्टोरी को। सो कुमुदिनी लाखिया बॉर्न इन 1930, 1930 में इनका बर्थ हुआ था और ये अभी भी अलाइव है। At this point of time, uh, around 91 years की इनकी एज है और 17 मई 1930 को इनका बर्थ हुआ था। Is a renowned Kathak dancer and choreographer who was taught and influenced by the famous Ram Gopal. तो ये कुमुदिनी लाखिया कौन है? रिनाउंड यानी बहुत फेमस कथक के डांसर हैं और कोरियोग्राफर भी हैं, यानी दूसरे लोगों को डांस भी सिखाती हैं। एंड इनको किसने सिखाया था डांस? इनके डांस टीचर कौन थे? राम गोपाल। ये एक बहुत फेमस इंडियन कथक डांसर है। She has performed in over 40 countries but chose to give up her career as a solo performer to start the Kadamb Dance Center in Ahmedabad. तो इन्होंने कम से कम 40 कंट्रीज में, देशों में अपने परफॉर्मेंस किए हैं और बाद में इन्होंने सोलो परफॉर्मर बनना मंजूर नहीं था, यानी कि अलोन, जब आप अकेले स्टेज पे परफॉर्म करते हो, तो बाद में इन्होंने ये अपने सोलो परफॉर्मेंस जो था उसको गिव अप कर दिया, यानी बोल दिया कि अब से मैं ये नहीं करूँगी क्योंकि अब मुझे अपना डांस सेंटर खुद का खोलना है, जिसका नाम था कादम्ब डांस सेंटर। और ये कहाँ है डांस सेंटर? अहमदाबाद में। Where she trained students in the art of classical Kathak dance. और यहीं पर इस डांस एकेडमी में वो अपने स्टूडेंट्स को ट्रेनिंग देती हैं कथक डांस की, और ये एक क्लासिकल डांस फॉर्म है। Her other achievements include choreography for two very successful Hindi films. इसके अलावा इन्होंने हमारी हिन-, इन, हिंदी सिनेमा, जो इंडियन सिनेमा है, उसकी दो बड़ी-बड़ी मूवीज़ में डांस की कोरियोग्राफी करी है, जिसका नाम है उमराव जान एंड दूसरी है Sur Sangam. Her awards include All India Sangeet Natya Kala Award in 1977। तो इसके अलावा इन्होंने बहुत सारे डांस अवार्ड्स भी विन किए हैं, यानी जीते हैं, जैसे कि ऑल इंडिया संगीत नाट्य कला अवार्ड इनको मिला था ईयर 1977 में। संगीत नाटक अकादमी नेशनल अवार्ड मिला था इनको 1982 में। कला रत्न अवार्ड, संगीत कला संगम, ये दोनों ही अवार्ड्स इनको ईयर 1982 में मिले थे। एंड द पद्मश्री इन 1987, और सबसे बड़ा अवार्ड पद्मश्री अवार्ड इनको ईयर 1987 में मिला था।
On the occasion of 50 years of independence, the city of Ahmedabad awarded her with the Nagar Bhushan. जब हिंदुस्तान को आज़ाद हुए, इंडिपेंडेंट हुए, 50 इयर्स हो गए थे, तो इस सेलिब्रेशन में, इस ओकेशन में अहमदाबाद सिटी के रिनाउंड लोगों ने इनको नगर भूषण का भी अवार्ड दिया था। तो इन्होंने बहुत सारे अवार्ड्स अपनी लाइफ में जीते हैं। ओके, और आज की जो हमारी ये स्टोरी है वो कुमुदिनी लाखिया की लाइफ की स्टोरी है कि कैसे ये कथक डांसर बनी, इनका चाइल्डहुड यानी बचपन कैसा था, फिर जब ये बड़ी हुई तो उन्होंने कहाँ कहाँ वर्क किया, कहाँ कहाँ इनको अवार्ड्स मिले, और एंड में इनकी फैमिली लाइफ, मैरिड लाइफ, बच्चे सब कैसे थे और इनका लाइफ को लेकर क्या व्यू है। और इन सारी चीज़ों से जो भी वो लाइफ में वो अपने करती हैं, वो अपने डांस कथक से ही वो इंस्पायर्ड है। कैसे अपने, अपनी लाइफ को और कथक के डांस को वो जोड़ती हैं, यानी एक ब्रिज के थ्रू, एक पुल जैसे कि इन दो चीज़ों को जोड़ रही है, वो चीज़ पढ़ेंगे आज हम इस एसे में। So let's begin with the explanation of the essay. If my younger self could see me now, she would be incredulous. अब ये इफ माय कौन है? माय यानी मेरा, यानी खुद कुमुदिनी लाखिया ये बोल रही है कि अगर मेरा यंगर सेल्फ, यानी आज तो मैं बहुत बड़ी हूँ, पर मेरा यंगर सेल्फ, जब मैं, अगर मेरा बचपन वाली कुमुदिनी आज इस बड़ी वाली कुमुदिनी को देखती तो वो इनक्रेड्यूलस हो जाती, यानी अनएबल टू बिलीव समथिंग, यानी उसे यकीन ही नहीं होता कि आज मैं इतनी बड़ी डांसर बन गई हूँ। That I would work in the field of dance और decipher and translate dance for my own comprehension. तो वो बचपन वाली कुमुदिनी को इस बड़ी वाली कुमुदिनी को देखकर ये यकीन नहीं होता कि आज मैं कहाँ वी-, अ, किस फील्ड में काम कर रही हूँ, डांस की फील्ड में, और डेसिफर कर रही हूँ, यानी सक्सेसफुल हूँ बहुत ज़्यादा डांस फॉर्म को अंडरस्टैंड करने में, और इस डांस को ट्रांसलेट करती हूँ मैं अलग-अलग प्लेज में और अपने कॉम्प्रहेंशन में, यानी मुझे खुद को समझ में आता है कि डांस क्या है और उसको कॉम्प्रहेंड यानी इसको ट्रांसलेट कैसे करना है, कॉम्प्रहेंड कैसे करना है, समझना कैसे। Call it choreography if you wish. तो ये हम रीडर्स को कह रहे हैं कि आप चाहें तो इसको कोरियोग्राफी भी कह सकते हैं कि मैं एक डांस कोरियोग्राफर हूँ, यानी लोगों को डांस सिखाती हूँ Kathak. Would have been unbelievable, तो वुड हैव बीन अनबिलीवेबल माने ये बात विश्वास करने जैसी नहीं होती अगर बचपन वाली कुमुदिनी आज इस बड़ी कुमुदिनी को देखती तो। In this respect, I am particularly envious of dancers who claim that they were born to dance. Envious का मतलब समवेयर जेलस. तो वो कहती है कि अगर डांस की ही बात मैं करूँ, इन दिस रिस्पेक्ट, जो डांसर्स अपन, उन, अपने आप को कहते हैं कि we were, we are born to dance, यानी हम पैदा ही डांस के लिए हुए हैं और हम बचपन से ही बहुत डांस करते हैं, कहते हैं उन डांसर्स को देख के मैं बहुत एनवियस, बहुत जेलस फील करती हूँ।
Implying that it was clearly laid out for them from the beginning. Implying यानी कि हिंट, और वो लोग बचपन से ये चीज़ बोलते आते हैं कि we were born to dance, we were born to dance. हमेशा ये चीज़ दुनिया वालों के सामने हिंट करते रहते हैं कि हम तो डांस के लिए पैदा हुए हैं, और शुरू से बिगनिंग से यही चीज़ बोलते आते हैं। तो कुमुदिनी कहती है कि मैं इन टाइप के लोगों से बहुत ज़्यादा एनवियस यानी जेलस फील करती हूँ कि ये लोग ऐसा क्यों कहते हैं। I must say I find this assertion dubious. Assertion यानी कि टू डिक्लेयर समथिंग कॉन्फिडेंटली, यानी जब आप कोई चीज़ कॉन्फिडेंटली बहुत, अ, बहुत कॉन्फिडेंस से बोलते हो, डिक्लेयर कर देते हो कि अरे मैं तो बॉर्न टू डांस हूँ, तो ये असर्शन है। डूबियस का मतलब क्या होता है? डाउटफुल यानी नॉट श्योर। किसी चीज़ को लेके आप बहुत डाउटफुल हो, आपको मतलब अभी संदेह है इस बात पे, संदेह नहीं है, संदेह है सॉरी, डाउट है और आप श्योर नहीं हो। तो कुमुदिनी कहती है कि मैं तो कहूँगी कि ये जो असर्शन, ये जो लोग डांसर्स डिक्लेयर कर देते हैं कि we are born to dance, मैं तो उसके बारे में बहुत डूबियस हूँ, यानी इतना श्योर नहीं हूँ कि पता नहीं ये लोग ऐसी इतनी बड़ी बात कैसे बोल देते हैं। It is rarely that easy. वो कह रहे हैं, वो कहती है कि ये बहुत रेयरली ईजी है, यानी ये इतना आसान नहीं है कि आप बोल रहे हो कि मैं तो बॉर्न टू डांस था या बॉर्न टू डांस हूँ। It's not easy, dance is not easy. To dance means to struggle. Dance का, डांस का मतलब ये है कि आपको स्ट्रगल करना है, मेहनत करनी है आपको बहुत। I believe it is the same in any discipline because discipline itself is a struggle. तो वो कहती है कि डांस एक डिसिप्लिन की तरह है, यानी डिसिप्लिन बोले तो सुबह टाइम पे उठना, टाइम पे खाना, टाइम पे सोना, टाइम पे काम करना, टाइम पे पढ़ाई करना, एवरीथिंग इन डिसिप्लिन। तो वो कहती है कि डांस एक तरीके का डिसिप्लिन है। जैसे खुद को डिसिप्लिन में ढालना बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट है, एक स्ट्रगल जितना है, डांस भी एक स्ट्रगल है। पैदा होते से ही आप डांस और उसकी छोटी मोटी बारीकियां नहीं सीख सकते, आपको लर्न करना पड़ता है, आपको ट्रेनिंग लेनी पड़ती है। I believe I was not simply born to dance. तो वो कहती हैं कि मैं तो इस बात से यकीन से कहती हूँ कि मैं बॉर्न टू डांस नहीं थी, यानी डांस के लिए तो मैं पैदा नहीं हुई थी। I was born to live, मैं पैदा हुई थी लिव करने के लिए, यानी जीने के लिए। मुझे तो डांस का मीनिंग भी नहीं पता था। And now as a patchwork of my life comes into clearer clearer focus, I can see clear bridges between my life experiences and my work in dance. Patchwork का मतलब क्या होता है? Needle work in which colours and designs are sewn together. जब आप किसी पैच पे, किसी कपड़े के टुकड़े पे नीडल यानी सुई धागा से कढ़ाई बुनाई करते हो, पैच वर्क यानी सिलाई करते हो और सब चीज़ों को जोड़ जोड़ के एक बड़ी सी चीज़ बनाते हो, सूट रेडी करते हो, उसे हम पैच वर्क कहते हैं। तो वो कहती हैं कि जैसे पैच वर्क, मेरी लाइफ की भी अलग-अलग चीज़ें, जैसे अलग-अलग पैचेस को मिला के एक पूरी ड्रेस तैयार होती है, मेरी लाइफ में भी अलग-अलग एक्सपीरियंसेस और चीज़ों को मिला के जैसे मुझे लाइफ अब मेरी क्लियर फोकस यानी क्लियरली दिखती है आज की डेट में कि मेरी लाइफ क्या थी और कैसी हुई है, मैं ये चीज़ क्लियरली देख सकती हूँ कि मैंने अपनी लाइफ में आज तक क्या-क्या एक्सपीरियंस किया है और आज तक मेरा डांस में मैंने जितना काम किया है, इन दोनों चीज़ों के बीच में मुझे क्या दिखता है, एक ब्रिज दिखता है।
यानी जितना भी मैंने आज तक लाइफ में डांस की फील्ड में काम किया है और जितना भी मैंने अनुभव यानी एक्सपीरियंस प्राप्त किया है उस काम से, ये दोनों एक दूसरे को जोड़ते हैं, लिंक करते हैं, क्योंकि आज मैंने जितना भी अनुभव, अ, या एक्सपीरियंस मैंने गेन किया है वो सब मेरे काम यानी मेरे डांस की वजह से ही है। तो दोनों एक दूसरे को लिंक करते हैं ना जोड़ते हैं, एक तरीके का ब्रिज बनता है इन दोनों के चीज़ों में। In all truth as a child, वो कहती है इन ऑल ट्रूथ यानी सच कहूँ तो एज अ चाइल्ड जब मैं बच्ची थी, I never did want to dance, मुझे कभी डांस करना ही नहीं था। It was forced upon me by a doting mother. मैं खुद से कभी डांसर नहीं बनना चाहती थी, ये चीज़ मेरी माँ ने मेरे ऊपर फोर्स करी कि नहीं तुम्हें तो डांसर बनना है, क्योंकि मेरी मदर बहुत डॉटिंग थी, यानी एक्सट्रीमली फॉन्ड ऑफ समथिंग, यानी डांस के लिए मेरी मॉम बहुत क्रेजी थी और इसीलिए वो चाहती थी कि मैं भी एक डांसर बनूं, अदरवाइज पर्सनली मैं कभी भी डांसर नहीं बनना चाहती थी। एंड अ साइलेंट फादर, और वो अपने फादर के लिए क्या बता रही है कि मेरे फादर बहुत साइलेंट थे, यानी शांत स्वभाव के थे और चुप रहने वालों में से थे। My father probably kept his peace to avoid argument. तो वो बोलती है मेरे फादर हमेशा शांति रखते थे ताकि उनकी मदर के साथ उनके फादर की कोई आर्ग्यूमेंट ना हो, क्योंकि मदर हमेशा चाहती थी डांसर बने और मेरे फादर ऐसा चाहते थे, बेसिकली इनके फादर ऐसा चाहते थे कि ये कुछ डिफरेंट करे लाइफ में। From the beginning my lessons took place under trying conditions, though I believe that the conditions were more trying for my mother than for me. तो कुमुदिनी कहती है फ्रॉम द बिगनिंग, शुरुआत से जो मेरे डांस के लेसन्स थे वो बहुत ट्राइंग कंडीशंस में शुरू हुए, यानी बहुत मुश्किल से, बहुत मेहनत से, मुझे बहुत मेहनत लगती थी और मुश्किल लगती थी डांस सीखना। बट वो कहती है यकीनन ये ज़्यादा डिफ़िकल्ट मेरी मदर के लिए था, मुझसे ज़्यादा डिफ़िकल्ट मेरी मदर के लिए था मुझे डांस में ट्रेनिंग कराने का। शी ट्रैवल्ड इन लोकल, मेरी मदर जो है वो लोकल ट्रेन में खचाखच जो इस तरीके से बॉम्बे में भरी रहती है, कहती है मेरी मदर लोकल ट्रेन में मुझे ले जाती थी, ट्रैवल करती थी, जो कि बहुत ओवर क्राउडेड रहती थी, यानी बहुत ज़्यादा भीड़ भड़क्का रहता था। To dance with an unwilling child, और अनविलिंग चाइल्ड यानी वो बच्चा जो डांस नहीं करना चाहता। तो कुमुदिनी यहाँ खुद के लिए कह रही है कि मेरी मॉम के लिए ज़्यादा डिफिकल्ट था कि वो इतनी क्राउडेड लोकल ट्रेन में ट्रैवल करती थी और ज़बरदस्ती मुझे ले जाती थी, क्योंकि मैं अनविलिंग चाइल्ड थी, मुझे डांस नहीं सीखना था, लेकिन फिर भी वो मुझे डांस क्लास ले जाती थी। Tired from a way whole day at school, क्योंकि मैं पूरा दिन स्कूल की थकी आ रही आती थी, फिर मेरी मम्मी मुझे ज़बरदस्ती डांस लेसन के लिए ले जाती थी। तो मेरी कभी इच्छा नहीं थी, ना मैं कभी डांसर बनना चाहती थी, मेरी माँ ने ही मुझे फोर्स किया डांसर बनने के लिए। She waited a whole hour in the not so clean anteroom of my guru's house and then endured the same journey back.
एंटे रूम का मतलब क्या होता है? किसी भी जगह का वेटिंग रूम या वेटिंग एरिया। तो कुमुदिनी बताती कि जो मेरी मॉम है वो पूरा होल आवर यानी पूरा एक घंटा, पूरा वन आवर इतना क्लीन भी, मेरा, जहाँ मैं डांस सीखने जाती थी मेरे गुरु के हाउस में, वहाँ पे जो उनका वेटिंग रूम, जो एंटी रूम था, वो इतना क्लीन, इतना साफ सुथरा नहीं था। लेकिन फिर भी मेरी खातिर मेरी जो मॉम है वो वहाँ पे एक घंटा वेट करती थी कि जब तक कुमुदिनी डांस सीखे मैं यहाँ वेट करती हूँ। And endured the same journey back. Endured यानी सफर्ड पेशेंटली, यानी यही मुश्किल से इतनी भीड़ भड़क्के वाली जो पूरा एरिया था और ट्रेन था उससे वापस से उतना ही मुझे ले जाती थी वापस घर भी, यानी पहले लेके आती थी, फिर वेट करती थी, फिर वापस मुझे घर तक लेके जाती थी। This was in Bombay. और ये कहाँ की बात है, ये लोग कहाँ रहते थे तब? बॉम्बे में। And my first dance lessons were with Guru Sundar Prasad who lived in Chowpatty while we lived in Khar. तो वो कहते हैं कि जब मैंने पहले डांस लेसन सीखे थे वो मैंने अपने गुरु सुंदर प्रसाद से सीखे थे, जो कि ये हैं, और ये कहाँ रहते थे? चौपाटी में, बॉम्बे में। और हम लोग कहाँ रहते थे? खार एरिया में। तो वो कहती थी हम कैसे जाते थे खार से चौपाटी तक, हम लोग ट्रेन लेते थे और फिर एक बस लेते थे और फिर हम वॉक करते थे। And the whole trip रफली टुक रफली forty five minutes each way. तो कहती है कि पहले हम ट्रेन से ट्रैवल करते थे, फिर हम बस जाते थे, फिर हम थोड़ा वॉक भी करते थे, और रफली एक तरफ का जाना 45 मिनट्स लगता था। ईच वे लिखा है ना कि 45 मिनट्स जाना और 45 मिनट्स आना। इस बीच में एक घंटा मेरी मॉम डांस वेटिंग रूम में भी मेरा वेट करती थी। तो इत-, ये डेली का हो गया था। Interestingly, it was a film industry that spurred my mother to enroll me in dance classes. Spurred का मतलब क्या होता है? Encouragement for growth and development. जब किसी चीज़ को देखते हो आप और इनकरेज हो जाते हो कि ठीक है, मुझे तो अब अपनी बेटी को इसी फील्ड में ग्रो कराना है, उसी को इसी फील्ड में डेवलप कराना है, वो स्पर्ड होता है। तो वो कह रही है कि जो एक इंटरेस्टिंग खास तौर की बात तो ये थी कि फिल्म इंडस्ट्री की एक फिल्म इंडस्ट्री ऐसी चीज़ थी जिसने मेरी माँ को बहुत इनकरेज किया ताकि वो मुझे एनरोल कर पाए, यानी रजिस्टर करा पाए डांस क्लासेस में। मेरी माँ अलग-अलग पिक्चरों में डांस देखती थी और फिर उनको वो चीज़ें अट्रैक्ट करती थी या उन चीज़ों से मैं अट्रैक्ट होती थी और उनको लगा कि हाँ मेरी बेटी डांस कर सकती है लाइफ में, इसी वजह से उन्होंने मुझे रजिस्टर कराया डांस क्लासेस के लिए। When I was 7, we went to see a movie starring Mumtaz Ali, father of comedian Mahmood. तो कुमुदिनी बताती हैं जब मैं 7 साल की थी तो हम लोग एक मूवी देखने गए थे जिसमें स्टार, जिसमें एक्टर कौन था? मुमताज़ अली। और ये मुमताज़ अली कौन है? फादर है, यानी पिता है कॉमेडियन का, यानी जो हंसी मजाक करता है महमूद का, ठीक है।
तो ये फादर है और ये सन है, ठीक है ना। तो ये मुमताज़ अली है और ये महमूद है। मुमताज़ अली या Ali did a dance number in the film with which I became fascinated. Fascinated यानी कि attract, strongly attracted and interested. किसी चीज़ को आप अट्रैक्ट हो रहे हो, देख के इंटरेस्टेड हो रहे हो कि वाह यार क्या डांस किया है। तो वो कह रही है कि जब हम ये मूवी देखने गए थे तो मुमताज़ अली ने बहुत अच्छा एक डांस नंबर यानी डांस परफॉर्मेंस करी थी फिल्म में, और वो डांस देख के मैं बहुत ज़्यादा अट्रैक्ट हो गई। कौन? Kumudini. When we arrived home, I began prancing around the house, imitating the film actor, and my mother, who was quietly watching, was the one who said, Kumudini, you are born to dance. तो वो कह, प्रांसिंग का मतलब क्या होता है? डांसिंग, यानी नाचना, घर में इधर उधर फुदकना और नाचना। इमिटेटिंग का मतलब क्या होता है? कॉपिंग, जब आप किसी को कॉपी कर रहे हो, किसी की नकल उतार रहे हो। तो कुमुदिनी कहती है कि जब हम मूवी देख के घर वापस आए तो मैं वही मुमताज़ अली वाला जो डांस है वहाँ पे घर में प्रांसिंग कर रही थी, यानी कॉपी कर रही थी, इमिटेट कर रही थी, इधर उधर नाच रही थी। और जब मेरी मदर थी वो क्वाइटली मुझे देख रही थी कि कैसे मैं उस फिल्म एक्टर का डांस घर आके कॉपी कर रही हूँ। और फिर उन्होंने मुझे बोला कि Kumudini, you are born to dance, तुम तो डांस करने के लिए पैदा हुई हो, इतना अच्छा डांस कर रही हो। Ironically I have no recollection of this story. Ironically मतलब ये बड़ी विडंबना की बात है कि ये जो बात है कि मैं इस तरीके से घर में डांस कर रही थी मूवी देख के जब आई थी, मुझे कोई रिकलेक्शन नहीं है, यानी मुझे ये याद ही नहीं है। जब मैं बड़ी हो गई तो बाद में मुझे मेरी मदर ने ये चीज़ बताई थी। It was my mother who saw the innate ability in me. In innate यानी कि इनबॉर्न या नेचुरल। तो वो बोलती कि, कि डांस की जो नेचुरल या इनबॉर्न क्वालिटी थी ये मेरी माँ ने ही मुझमें नोटिस करी थी सबसे पहले। Her belief was so strong that she went through the grueling exercise of taking me to dance classes 4 days a week without complaint. Grueling यानी कि एक्सट्रीमली टायरिंग, बहुत थकावट से भरी। तो ये बोल, कुमुदिनी कहती कि मेरी माँ की ही बिलीफ, ये यकीन था, स्ट्रांगली यकीन था कि मेरी बेटी बहुत अच्छा डांस करती है और इसीलिए थकावट भरे हफ्ते के 4 दिन वो मुझे स्कूल से मैं भले थकी हारी भी आती थी, वो मुझे डांस क्लासेस ले जाती थी हफ्ते के 4 दिन विदाउट एनी कंप्लेंट, यानी बिना किसी शिकायत के, बिना किसी माथे पे शिकन जाए कि मुझे इतना जाना पड़ रहा है, आना पड़ रहा है अपनी बेटी को लेके, फिर 1 घंटा मैं अपनी बेटी के लिए रुक भी रही हूँ। तो ऐसा कुछ नहीं था, वो खुशी खुशी मुझे ले जाती थी क्योंकि वो चाहती थी कि मैं एक डांसर बनूँ। However, my childhood education was composed of much more than just dance and academics. तो कुमुदिनी कहती है कि मेरा जो चाइल्डहुड, जो मेरा बचपन था, अम, या जो मेरा एजुकेशन था मेरे बचपन में, उसमें सिर्फ डांस और एकेडमिक्स से ज़्यादा बहुत कुछ था। यानी मैं सिर्फ बचपन में पढ़ाई लिखाई और डांस नहीं करती थी, इससे भी कई ज़्यादा और भी कुछ चीज़ें करती थी। I did not live in a vacuum. मैं कभी भी वैक्यूम में नहीं रही, यानी एम्प्टीनेस, यानी कभी भी मेरी माँ ने मुझे खाली नहीं छोड़ा, कुछ ना कुछ एक्टिविटी में हमेशा मेरा बचपन में मुझे इन्वॉल्व रखा।
I was surrounded by life and learned many of my lessons there. I lessons that I still carry with me. तो कुमुदिनी कहती है कि मेरे आसपास मेरी लाइफ से मैं घिरी हुई थी एंड मैंने अपनी लाइफ, अपनी ज़िंदगी से बहुत सारे लेसन्स, बहुत सारी सीख सीखी है और ये जो लेसन्स मैंने सीखे हैं अपनी लाइफ से, I still carry with me. आज मैं इतनी बड़ी हो गई हूँ, स्टिल मैं इन लेसन्स को अपने साथ रखती हूँ और इन जो भी मैंने सीख सीखी अपनी लाइफ में वो आज मैं अपने डांस में आज भी यूज़ करती हूँ। I grew up during a volatile era, a time of war. India's independence movement compounded by World War II, in which India played a role in military operations. Volatile era का मतलब क्या होता है? A situation that is likely to change suddenly. वो एरा उस टाइम पे मैं, मतलब मेरा बचपन और मैं इस ज़माने में जब बड़ी हुई हूँ जब वॉलेटाइल एरिया था, यानी एक ऐसी सिचुएशन जो कभी भी सडनली कुछ भी हो जाए चेंज हो जाता था। क्यों? क्योंकि वो टाइम ऑफ वॉर था, क्योंकि सेकेंड वर्ल्ड वॉर, विश्व युद्ध दो चल रहा था उस वक्त और इंडिया की इंडिपेंडेंस मूवमेंट भी चल रहा था, तो हमेशा वॉर का ज़माना था। तब मैं बड़ी हुई और कभी भी लड़ाई हो जाती थी, कभी भी सडनली कुछ भी सिचुएशन चेंज हो जाती थी। कंपाउंडेड का मतलब क्या होता है? टू बिकम वर्स, और सिचुएशन बहुत ज़्यादा वर्स थी क्योंकि वर्ल्ड वॉर टू चल रहा था, जिसमें इंडिया क्या रोल प्ले कर रही थी? इन मिलिट्री ऑपरेशंस, यानी इंडिया ने अपने मिलिट्री ट्रूप्स, अपने आर्मी आर्मी सोल्जर्स को भेजा था और मिलिट्री में उनको लड़ने के लिए भेजा था क्योंकि वर्ल्ड वॉर टू में सोल्जर्स की ज़रूरत थी। तो कह रही थी मेरा बचपन कुछ इस तरीके का वॉर के बीच में गुजरा है। My father being an engineer was called upon to build the the cantonment areas in Delhi, first in Delhi, then in Naini and Allahabad. तो वो कहती कि अब अपने फादर के बारे में बताती कि मेरे फादर कौन थे। मेरे फादर एक इंजीनियर थे एंड वॉज कॉल्ड अपॉन, उनको बुलवा लिया गया था सबसे पहले दिल्ली में। क्यों बुलवाया था इनके फादर को? कैंटनमेंट एरियाज बनाने के लिए, यानी मिलिट्री कैंप्स, क्योंकि वर्ल्ड वॉर टू थी, मिलिट्री कैंप्स बनने थे सोल्जर्स के रहने के लिए। तो क्योंकि इनके फादर इंजीनियर थे, इनको बुलवा लिया गया था कि आप आओ दिल्ली में सबसे पहले वहाँ मिलिट्री कैंप्स, कैंप्स बनवाओ और फिर नैनी नाम की जगह पे आओ, यहाँ भी मिलिट्री कैंप्स बनने। Naini is a place in UP, Uttar Pradesh, और फिर इलाहाबाद आके मिलिट्री कैंप्स बनवाओ। तो कहती है कि मेरे फादर तो हमेशा ट्रैवल करते रहते थे क्योंकि इंजीनियर थे। In Delhi we were allotted a sprawling house on Hardinge Avenue, now Tilak Marg. तो कहती है जब हम दिल्ली गए, मेरे फादर जब दिल्ली गए तो हम भी उनके साथ बॉम्बे से दिल्ली रीलोकेट होके गए, तो वहाँ पे हमें एक क्या अलॉट किया गया, क्या दिया गया गवर्नमेंट द्वारा हमें एक स्प्रॉलिंग हाउस, स्प्रॉलिंग यानी spreading over a large area, बहुत बड़ा, दूर तक जहाँ तक नजर जाए समझो वहाँ तक घर था। एक काफ़ी बड़ा हमें घर रहने को दिया था हार्डिंज एवेन्यू नाम की लोकेलिटी में, जिसको आज की डेट में हम तिलक मार्ग कहते हैं दिल्ली में। With Liaquat Ali, later prime minister of Pakistan as our neighbour. तो कहती है जहां हम रहने गए थे हमारे नेबर, हमारे पड़ोसी कौन थे? लियाकत अली, जो लेटर बाद में जाके पाकिस्तान के क्या बन गए, प्राइम मिनिस्टर बन गए। तो कहती है ये हमारे नेबर यानी पड़ोसी थे।
अभी उस ज़माने की बात है जब इंडिया और पाकिस्तान डिवाइड नहीं हुआ था, इंडिया और पाकिस्तान अभी एक ही था, ये तब की बात है। Once his gardener caught me and my brother Suresh picking guavas from his tree. तो बताती हैं कि एक दिन मैं और मेरा भाई सुरेश, हम दोनों लियाकत अली के जो गार्डन में थे, हम लोग वहाँ पे क्या पिकिंग कर रहे थे, यानी चुपके से क्या चुरा रहे थे, गुआवाज, यानी अमरूद चुरा रहे थे एक दिन हम, और उनका जो गार्डनर, उनका जो माली था, उसने हमें देख लिया, मुझे और मेरे भाई सुरेश को। He grabbed us by the ear and presented us before the master for punishment. तो गार्डनर यानी माली ने क्या किया, हमको कान से खींच के पकड़ते हुए गया और पनिशमेंट दिलवाने के लिए अपने मास्टर के पास, यानी हमें लियाकत अली के पास लेकर गया। Liaquat Ali not only let us keep the guavas but extended an open invitation to pick the fruits whenever we wished. तो लियाकत अली ने, कहती है लियाकत अली ने हमें तो कोई पनिशमेंट नहीं दी, उसने तो हमको बोला जो तुमने गुआवास, जो अमरूद यहाँ से लिए हैं वो ले लो, इनफैक्ट आने वाले टाइम में कभी भी तुम्हें फ्रूट चाहिए हो मेरे गार्डन से, तुम्हें ओपन इन्विटेशन है, तुम कभी भी आके खा सकते हो गुआवास मेरे गार्डन से। However, this general generous offer was accompanied by the Mali's face. तो अब बड़ी मजाकिया बात है कि ये जो जनरस, बहुत प्यार भरा काइंड ऑफर दिया था हमें लियाकत अली में, इस ऑफर के साथ हमें अकम्पनीड, साथ में और क्या मिला, साथ में हमने क्या देखा, उनके माली का चेहरा जो गुस्से में आया था पनिशमेंट दिलवाने के लिए, और वहां तो उसने देखा कि इस मेरे मास्टर ने तो इन बच्चों को और परमिशन दे दी कि आओ भाई गुआवा खाओ। Which was so horrifying and revengeful that we never went near the garden again. तो कहती है जब हमने वो माली का चेहरा देखा तो काफ़ी हॉरिफाइंग, काफ़ी फ्राइटनिंग, डरावना चेहरा था और रिवेंजफुल दिखा, यानी कि उसको ऐसा लग रहा था कि आए ये बच्चे, अब मैं उनसे रिवेंज लूंगा, यानी बदला लूंगा। तो कहती है हम डर गए, इसलिए हम दोबारा कभी भी उनके गार्डन में गए ही नहीं। It was one of my first lessons in the games that politicians play. तो कहती है ये मेरी लाइफ का सबसे फर्स्ट, सबसे पहला लेसन सीख सीखी मैंने जो पॉलिटिशियंस खेलते हैं और जो गेम्स खेलते हैं। यानी पॉलिटिशियंस ऑब्वियसली कुछ ना कुछ, मतलब हम इस बारे में ज़्यादा नहीं बात करेंगे, बट पॉलिटिशियंस ऑब्वियसली कुछ ना कुछ तिगड़म करते हैं और अपना काम निकालते हैं। तो कहती है कि ये पहला मैंने पॉलिटिक्स की फील्ड में एक पार्ट अपनी लाइफ में पढ़ा कि, कि कैसे लोग पॉलिटिक्स खेलते हैं, कि मतलब हाँ भी बोल दिया हमें कि आना तुम गुआवास पिक करना, और दूसरी तरफ माली ने चेहरा बना दिया तो हम जा भी नहीं पाए। यस, डबल गेम खेला। सो, कहती है ये मेरी लाइफ का पहला पार्ट था जो मैंने पॉलिटिक्स की फील्ड में खेला था या मैंने सीखा था। Father would now have to move to wherever army constructions was required. तो वो अपने फादर के लिए बताती हैं कि फादर को अब हर वो जगह मूव करना पड़ता था जहाँ पे आर्मी वालों के लिए कंस्ट्रक्शन रिक्वायर होता था, यानी ज़रूरत रहती थी। जहाँ भी आर्मी के मिलिट्री कैंप्स वगैरह बनने थे, मेरे फादर को उस उस जगह पे बुलवा लिया रहता था, बुलवा दिया जाता था और मेरे फादर ट्रैवल ही करते रहते थे।
Therefore, when I was 9 years old, the decision was made to send me to boarding school. तो कहती है जब मैं 9 साल की हुई तो मेरे फादर और मेरे मदर ने डिसीजन लिया कि मुझे बोर्डिंग स्कूल भेज देते हैं, क्योंकि फादर इतना ज़्यादा ट्रैवल कर रहे हैं और फिर उस वजह से पूरी फैमिली को भी हर जगह माइग्रेट करना पड़ रहा है। तो डिसाइड किया कि चलो कुमुदिनी को कहाँ भेजने, boarding school. After a lot of arguments, advice, consideration and research on the part of my parents, I was packed off to the Queen Mary's College, which was a school in Lahore at that time in India. तो कह रही हैं वो कि बहुत ज़्यादा आर्ग्यूमेंट्स, बहसबाजी हुई मेरे माँ बाप के बीच में, उन्होंने लोगों से एडवाइस लिए, कंसिडरेशंस किए, कंसिडर किया प्रॉब्लम्स को और सिचुएशंस को, बहुत रिसर्च करी एक अच्छे बोर्डिंग स्कूल की, और फाइनली मेरे पेरेंट्स ने ये सब करने के बाद मुझे पैक ऑफ कर दिया, यानी भेज दिया कहाँ, क्वीन मैरीज कॉलेज भेज दिया। अब नाम कॉलेज है लेकिन एक्चुअली में ये क्या था, एक स्कूल था, और ये कहाँ पर था, लाहौर में। उस ज़माने की स्टोरी है ये, जब मतलब ये जब कुमुदिनी 9 इयर्स की थी और ये उनकी लाइफ में इंसिडेंट्स हुआ, तो लाहौर में जो ये स्कूल था उस टाइम इंडिया का ही पार्ट था, क्योंकि भारत और पाकिस्तान का विभाजन यानी कि सेपरेशन नहीं हुआ था उस वक्त। तो ये उस स्कूल में इनको बोर्डिंग स्कूल में भेज दिया उनके पेरेंट्स ने। I had not known a day away from home. कहती है मैंने डे अवे यानी एक भी दिन कभी भी अपने घर से दूर मैंने कभी नहीं बिताया था। But the idea of living with a lot of girls of my age and studying in a fancy school was both exciting and worrisome. कहती पर जब मुझे पता चला कि बहुत सारी लड़कियों के साथ मुझे वहाँ पे पढ़ने को मिलेगा, सब मेरी एज की होंगी, और वो एक फैंसी स्कूल यानी कि क्वीन मेरीज कॉलेज जो था बहुत हाई फाई स्कूल था, गर्ल्स स्कूल था, तो ये सब चीज़ें देख के काफ़ी मुझे एक्साइटिंग भी लग रहा था और वरीसम यानी टेंशन भी होती थी कि मैं कैसे घर से दूर रहूँगी। As curiosity was mixed with sadness. अब ये फीलिंग उनको क्यों होती थी एक्साइटमेंट की और वरीसम की, क्योंकि वो काफ़ी क्यूरियोसिटी से भरी रहती थी, यानी उनको हमेशा जानने की इच्छा रहती थी कि अब आगे क्या होगा, क्या नया होगा इस स्कूल में। और ये उनकी जो मिक्स्ड फीलिंग थी वो कहीं ना कहीं उनको सैडनेस उनमें क्रिएट हो जाती थी, यानी वो दुख से भर जाती थी कि अरे मैं घर से इतनी दूर और नई जगह, all these things. No more shuffling to and from class, no more overbearing Guruji. अब ये चीज़ सोच रही है कुमुदिनी कि भैया चलो अच्छा है, अब मैं अगर जा रही हूँ बोर्डिंग स्कूल तो अब मुझे shuffling to and fro from class नहीं करना पड़ेगा। कौन सी क्लास? डांस क्लास, क्योंकि कुमुदिनी को तो डांस पसंद नहीं था, उसकी मम्मी ज़बरदस्ती उसको डांस क्लास भेजती थी। तो वो सोची कि चलो अच्छा है, अब मुझे टू एंड फ्रॉम यानी कि अब मुझे इतनी लंबी जर्नी करके डांस क्लास तक और डांस क्लास से वापस अब मुझे नहीं आना पड़ेगा। और अब मुझे ओवर बेयरिंग गुरु जी जो मेरे डांस सिखाते थे, ओवर बेयरिंग यानी डोमिनेट करते थे, जो उनको हमेशा बोलते थे ऐसे नहीं ऐसे करो, वैसे नहीं वैसे करो, तो कहती है इस तरीके के ओवर बेयरिंग गुरु जी और ये टायरिंग डांस क्लासेस अब मुझे नहीं जाना पड़ेगा, क्योंकि अब मैं कहाँ जा रही हूँ, मैं जा रही हूँ बोर्डिंग स्कूल। तो बहुत खुश हो गई कुमुदिनी।
नो सच लक तो कहती है लेकिन ऐसी किस्मत कहाँ थी मेरी, ऐसा लक था कहाँ मेरा। मेरी माँ ने तो मुझे क्या किया, पीछे पीछे डांस टीचर को भी भेज दिया मेरे। Mother sent a dance teacher Radhelal Mishra, Sundar Prasad nephew along with me. कहती है कि मेरी माँ ने तो वहाँ भी बोर्डिंग स्कूल में भी डांस टीचर को मेरे पीछे पीछे भेज दिया। और कौन सा डांस टीचर भेजा? राधेलाल मिश्रा को भेजा। ये कौन थे? सुंदर प्रसाद जो एक डांसर थे, उनके नेफ्यू यानी भांजे थे, उनको मेरे साथ भेज दिया डांस सिखाने के लिए। She hired a small apartment for him in Lahore and arranged a schedule for my lessons. तो उन्होंने यहाँ तक कि उनकी मदर इस हद तक चली गई कि उन्होंने लाहौर में एक अपार्टमेंट हायर कर लिया, यानी एक अपार्टमेंट रेंट पे ले लिया और बोला कि भाई जो ये राधे राधेलाल मिश्रा है डांस टीचर, ये वहीं रहेंगे, और स्केड्यूल कर दिया मेरे लेसन्स को, यानी कि इतनी देर बाद स्कूल ख़त्म होने के बाद तुम यहाँ पे इतनी देर के लिए डांस क्लास में जाओगी राधेलाल मिश्रा से सीखने। Despite her belief that I was born to dance, I didn't enjoy dance classes. तो कहती है मेरी माँ का ये यकीन था कि भाई I was born to dance, मैं डांस करने के लिए पैदा हुई हूँ, लेकिन आई डिडंट डिडंट मैं डांस क्लासेस को कभी भी इंजॉय नहीं करती थी। Quite frankly they were no fun. और वो कुमुदिनी कहती है अगर मैं फ्रैंकली बताऊं तो dance classes were no fun, कोई मज़ा कोई फन नहीं आता था मुझे उसमें। I felt as if nothing progressed. तो कहती है डांस सीखने के बाद मुझे लगता था कुछ प्रोग्रेस ही नहीं हो रही मेरी लाइफ में। That I was just doing what my guru ordered. उसको लगने लगा कि जो मेरे डांस के गुरु हैं, जो भी मुझे ऑर्डर करते थे, बस ऐसा लग रहा है कि मैं वही वही कर रही हूँ, मेरी लाइफ में कोई प्रोग्रेस नहीं हो रही। I was always a curious child and I wanted to know and understand what I was doing. तो कुमुदिनी कहती कि मैं बहुत क्यूरियस बच्ची थी हमेशा से, यानी कि मुझे हमेशा हर चीज़ जाननी थी कि ऐसा क्यों हो रहा है, अच्छा ऐसा हो रहा है तो ऐसा क्यों हो रहा है फिर। तो मुझे ये चीज़ जाननी थी कि क्यों हो रहा है मेरी लाइफ में ये सब, और अंडरस्टैंड करना था, मुझे समझना था कि व्हाट आई वाज डूइंग, मैं कर क्या रही हूँ अपनी लाइफ में, डांस में क्या करने चाहती हूँ मैं। Why was I gyrating in this way? Gyrating का मतलब क्या होता है? Rotating in a circular motion as in Kathak. गोल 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 कथक डांसर जैसे गोल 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 चक्कर लगाती है ना, उनको बोलते हैं जायरेटिंग करना। तो ये भी वो सीखती थी गोल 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 कथक में। तो वो सोचने लगी कि मैं इस तरीके से जायरेट यानी गोल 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 इस डांस में चक्कर क्यों लगा रही हूँ, क्या प्रोग्रेस हो रही है मेरी इसमें। But my teacher could not और would not explain it to me. पर ये जो मेरे टीचर मेरे गुरु थे वो मुझे कभी एक्सप्लेन ही नहीं करते थे कि मैं ये क्यों और काय के लिए कर रही हूँ इतना dance. I was envious of other girls who were playing tennis and basketball while I was doing this thing called Kathak. Envious यानी जेलस। तो कहती है मैं बहुत जेलस और बहुत गुस्सा होती थी दूसरी लड़कियों के ऊपर, क्योंकि जब मैं डांस सीख रही होती थी, ये कथक कर रही होती थी, तब वो लोग एंजॉय कर रही होती थी, मज़े कर रही होती थी, टेनिस खेल रही होती थी, बास्केटबॉल खेल रही होती थी, तो मुझे उनसे जेलसी होती थी कि मैं क्यों नहीं खेल पा रही हूँ, मुझे क्यों ये कथक करवा रही है मेरी मम्मी।
My mother convinced the principal, a Britisher, that to dance was a form of prayer and that she could not curb religious freedom. Curb का मतलब होता है कंट्रोल और होल्ड समथिंग, यानी आप किसी चीज़ को पकड़ के या रोक के नहीं रख सकते। तो कह रही है जब मैं, मैं जब जिस स्कूल में पढ़ती थी वहाँ की जो प्रिंसिपल थी वो एक ब्रिटिशर थी, फॉरेनर थी, तो उनको ये डांस कथक की इम्पोर्टेंस नहीं पता थी। तो भाई वो डांस क्लासेस के लिए जाती थी तो जाहिर सी बात है प्रिंसिपल को दिक्कत होती होगी। तो कहती मेरी मदर इस हद तक चली गई कि उन्होंने वो प्रिंसिपल को कन्विंस करने चली गई कि भाई डांस करना, नृत्य करना एक तरीके का it's a form of prayer, ये एक प्रेयर, एक पूजा का फॉर्म है, तो आप इस रिलीजियस फ्रीडम को, हमारे धार्मिक डांस को आप कर्ब नहीं कर सकती, मेरी बेटी को आप डांस करने से रोक नहीं सकती। Having spent several years in a school where most of our teachers were British, I have come to like their form of discipline. तो अब कुमुदिनी कहती हैं कि इतने साल इस स्कूल में बिताने के बाद, जहाँ मैक्सिमम टीचर्स हम लोगों की ब्रिटिश थी, यानी फॉरेनर थी, ब्रिटिशर्स थी, मैंने एक तरीके का ब्रिटिशर्स का जो डिसिप्लिन होता है वो सीख लिया था और ये मेरी लाइफ में बहुत काम आया। Discipline is one's daily routine, और discipline in one's daily routine does bring discipline in thinking. तो ऑथर कहती हैं कि अगर आपने डिसिप्लिन को डेली रूटीन में अपना लिया तो यही डिसिप्लिन आपकी थिंकिंग, आपकी सोच, आपके विचारों में भी आ जाएगा। You began to place your thoughts in neat little piles the way you do your uniforms and shoes. तो वो कहती हैं कि जिस तरीके से स्कूल जाने के एक दिन पहले आप रात में अपनी यूनिफॉर्म्स और अपने शूज़ को अच्छे से पाइल अप करके सेट करके रखते हो, ये एक डिसिप्लिन का पार्ट है। उसी तरीके से आप अपने थॉट्स को भी, अपने विचारों को भी सही जगह पे यूज़ करना, डिसिप्लिन में यूज़ करना सीख जाते हो अगर आपको डिसिप्लिन की आदत हो जाती है। और यही डिसिप्लिन वो इस स्कूल से सीखी थी। It was 3 weeks before the final school examinations, matriculation at that time, when my life changed dramatically. तो मैट्रिकुलेशन का मतलब क्या होता है भाई? मैट्रिक में आना बोलते थे उस ज़माने में, यानी टू पास क्लास टेंथ। अगर आपने 10वीं पास कर दिए तो आप मैट्रिक में आ गए, यानी मैट्रिकुलेशन हो गई आपकी। तो कहती है अभी मेरे फाइनल एग्जाम होने थे स्कूल में और उसके 3 वीक्स बिफोर, 3 हफ्ते पहले मेरी लाइफ में ऐसी एक चीज़ हुई कि मेरी लाइफ ड्रामेटिकली चेंज हो गई, यानी समथिंग मेरी लाइफ में बहुत बिग चीज़ हो गई थी। I was called to the principal's office. What had I done? The only reason was, uh, one was called to Miss Cox's office was because of some infraction. तो सडनली क्या हुआ, एग्जाम के 3 हफ्ते पहले इसको प्रिंसिपल ने अपने ऑफिस ने बुलवाया। ये सोचने लगी व्हाट हैव आई डन, मैंने क्या किया यार, मुझे क्यों बुलवा रही है? क्योंकि एक ही रीज़न होता है कि आपको मिस कॉक्स के ऑफिस, मिस को, मिस कॉक्स कौन थी, इनकी प्रिंसिपल का नाम है ये, तो अगर आपको मिस कॉक्स के ऑफिस में बुलवाया गया है, यानी प्रिंसिपल के ऑफिस में बुलवाया गया है, तो इसका एक ही रीज़न था कि आपने कुछ ना कुछ इनफ्रैक्शन किया है, यानी आपने कुछ अतिक्रमण करा है या फिर आपने कोई लॉ या स्कूल का रूल ब्रेक किया यानी तोड़ा है, तभी आपको प्रिंसिपल बुलवाती है। फिर वो सोचे पर मैंने तो कुछ नहीं किया, मुझे क्यों बुलवा रहे हैं? While she was a kind and diplomatic person, she was also strict and firm. तो कहती है कि जो मिक्स मिस कॉक्स थी वो काफ़ी काइंड और काफ़ी डिप्लोमेटिक पर्सन थी, यानी एक पर्टिकुलर चीज़ नहीं बोलती थी, यानी डिप्लोमेटिक आंसर देती थी हर चीज़ का कि हाँ ये भी ठीक है, ये भी कर सकते हो, ये भी कर लो, दोनों ही ठीक है, इस तरीके की पर्सन थी। लेकिन साथ ही साथ वो काफ़ी स्ट्रिक्ट और फर्म यानी दृढ़ दृढ़ता रखने वाली प्रिंसिपल थी। When I myself became a teacher, I was influenced by her demeanor. तो कहती जब बाद में जाके फ्यूचर में मैं डांस टीचर बनी तो मैंने उन्हीं से इन्फ्लुएंस हुई थी मैं अपनी प्रिंसिपल से कि वो काइंड तो थी लेकिन साथ ही साथ स्ट्रिक्ट भी थी, दृढ़ थी अपनी चीज़ों को लेके। तो कहती है उनका डिमीनर मैंने फॉलो किया, डिमीनर यानी बिहेवियर, उनका ये बिहेवियर और जिस तरीके से वो स्कूल को चलाती थी डिसिप्लिन से, वही चीज़ जब मैं एक टीचर यानी डांस टीचर बनी तो मैंने भी फॉलो किया। अब वापस आते हैं अपनी स्टोरी पे कि भाई क्यों बुलवाया गया था कुमुदिनी को प्रिंसिपल के office. As I approached the office I wondered, did I forget to put away the tennis rackets after morning play? Did I forget to lock the door of the dormitory? Dormitory का मतलब क्या होता है? हॉस्टल का कमरा, हॉस्टल की कमरा। तो वो सोच रही थी कि जैसे ही मैं ऑफिस के बाहर पहुंची, आई वंडर्ड, मैं हैरान हो रही थी और सोच रही थी कि कहीं ऐसा तो नहीं कि मैं सुबह मॉर्निंग में गेम्स खेलने के बाद टेनिस के रैकेट जमाना भूल गई हूँ और इस वजह से मुझे बुलवाया, या कहीं ऐसा तो नहीं कि मैं डॉर्मेट्री अपने हॉस्टल का कमरा लॉक करना भूल गई हूँ और शायद इन गलतियों की वजह से कहीं ऐसा तो नहीं कि मुझे प्रिंसिपल बुला रही है। May I come in madam, I asked quietly. Kumudini ने प्रिंसिपल से पूछा, मैम क्या मैं अंदर आऊँ आपके ऑफिस के? Yes do come in child, हाँ बेटा अंदर आओ। She answered with a voice full of such kindness that it made me suspicious. और बोलने लगी कि उन्होंने ये जो जवाब दिया कि यस बेटा अंदर आओ, इतने काइंडनेस, ऐसी वॉइस, इतनी काइंडनेस से उन्होंने मुझे ये जवाब दिया कि मैं सस्पिशियस हो गई, यानी मेरे अंदर सस्पिशन भर गया, अचरज भर गया कि अरे यार ये इतने प्यार से कैसे बात कर रही है यार मुझसे। You have to go home. तो क्या बोला प्रिंसिपल ने, तुम्हें घर जाना होगा Kumudini. But why, I have to study for my exam. वो कहती क्यों, अभी तीन हफ्ते बाद एग्जाम है, मुझे तो अपने एग्जाम के लिए पढ़ना है भाई। Your father called to say that your mother is sick and he would like you to visit her. तो प्रिंसिपल कहती है तुम्हारे फादर ने कॉल किया कि तुम्हारी मदर सिक है यानी बहुत बीमार है, इसीलिए तुमको घर जाना होगा। During the walk back from Miss Cox's office to my classroom, I was overwhelmed with the feelings of confusion, a state of mind I had never completely got over. तो कहती है ये बात सुनने के बाद जब मैं मिस कॉक्स के ऑफिस से बाहर निकली और अपने क्लासरूम की तरफ जाने लगी तो मैं बहुत ओवरवेल्म्ड हो गई थी अपनी कुछ फीलिंग्स ऑफ कंफ्यूजन से।
यानी मैं ऐसा लग रहा था कंफ्यूजन और इन सबसे भर गई हूँ, ओवरवेलम हो गई हूँ, और मेरा स्टेट ऑफ माइंड ऐसा हो गया था उस वक्त कि इतना कंफ्यूजन भर गया था मेरे दिमाग में कि I have never completely got over, यानी आज तक मैं उस कंफ्यूजन से बाहर ही नहीं निकल पाई हूँ। कहीं ना कहीं आज भी जब मैं डांस सिखाती हूँ या कुछ नया डांस नंबर बनाती हूँ तो मेरे माइंड में कहीं ना कहीं कुछ ही तरीके का कंफ्यूजन रहता ही है। Even today, when I want to create a new piece, the first theme that comes to my mind vibrates with confusion. वही चीज़ कि आज भी अगर मुझे कोई न्यू पीस, कोई नया डांस नंबर या कोई सॉन्ग या प्ले बनाना है तो पहली चीज़ जो मेरे माइंड में वाइब्रेट होती है वो होती है कन्फ्यूजन। मैं हमेशा कन्फ्यूजन से ही शुरुआत करती हूँ, यानी कहीं ना कहीं कन्फ्यूजन बोले तो दुविधा इसके माइंड में रहती है। Mother was already dead when I arrived. तो क्या ड्रास्टिक चीज़ हुई थी इनकी लाइफ में कि जैसे ही ये घर पहुंची इसकी मदर ऑलरेडी डेड थी, यानी इसकी मदर की ऑलरेडी डेड डेथ हो चुकी थी। 36 hours and 3 train rides later, when I saw her motionless and colorless, I finally understood why I had been summoned home. Summoned मतलब कॉल्ड फॉर, बुलवाया गया। तो कहती है 36 घंटे की जर्नी करके जब, और 3 ट्रेन राइड्स, यानी मैंने कितनी ट्रेनें बदली, 3 ट्रेनें बदली इन 36 घंटों में, और फाइनली जब मैं घर पहुंची तो मैंने देखा कि मेरी मदर की ऑलरेडी डेथ हो गई थी। वो मोशनलेस थी, यानी उनके हाथ इस तरीके से पड़े हुए थे, उनमें कोई मूवमेंट नहीं था। कलरलेस, यानी उनका चेहरा बिल्कुल पेल हो गया था जैसे एक डेड बॉडी का होता है। और कहती है मैं फाइनली उस वक्त समझ गई कि मुझे क्यों समन करवाया गया, यानी मुझे घर क्यों बुलवाया गया है। I was 14 years old, मेरी उस टाइम 14 ईयर्स मेरी एज थी। The air was still and nobody looked at me. The air was still, यानी बिल्कुल हवा वहाँ की शांत थी और कोई मुझे देख भी नहीं रहा था क्योंकि सब इतना गम में भरे हुए थे। I did not know where to turn और what to do with my hands which hung loose from my body. तो कहती है मुझे समझ ही नहीं आ रहा था कि मैं कहाँ टर्न हूँ, कहाँ देखूँ, और मेरे हाथ बिल्कुल लूजली ऐसे रखे हुए थे, बिल्कुल पड़े हुए थे, जैसे मुझे समझ नहीं आ रहा था मैं क्या करूँ, क्योंकि she was in a shock. Then suddenly they clutched my stomach. अब ये दे क्या है? दे मतलब हैंड्स ऑफ कुमुदिनी। ये दे कौन है? कुमुदिनी के हाथ जो इस तरीके से हैंग पड़े हुए थे, लूजली हैंग थे, हैंग थे, उनके बारे में बात हो रही है कि फिर सडनली मेरे हाथ यूं हो गए एकदम इस तरीके से कुछ। क्यों हुए? क्योंकि she was feeling very hungry, वो भूख, भूखी थी। हंगर पैंग्स, उसको क्या हुआ? हंगर पैंग्स यानी कि ऐसे भूख के चूहे दौड़ने लगे जैसे उसके पेट में। I hadn't eaten for 3 days and there were an emptiness I wanted to fill. तो कहती है मैंने ऑलमोस्ट 3 दिन से कुछ नहीं खाया था और मेरे पेट में कुछ एम्प्टीपन, कुछ खाली जैसा मुझे लग रहा था जो मुझे फिल करना था, यानी भूख लगी थी।
I was afraid of appearing greedy, so I underplayed my emotions. Underplayed का मतलब क्या होता है? Behave in a controlled way, यानी आप एक ऐसे बिहेव करो कि जैसे आप कंट्रोल में हो। तो कहती है कि लोगों को लगता कि मैं बहुत ज़्यादा ग्रीडी हूँ कि भाई इसकी मदर की डेथ हो गई फिर भी खाना पीना मांग रही है, तो इसलिए मैंने क्या किया, अपने इमोशंस, भूख के जो इमोशंस है उसको दबा लिया, कंट्रोल कर लिया अपने अंदर। Though all kinds of yearning gnawed my insides. Yearning यानी here serious desire to eat something. कह रही है मेरे अंदर यर्निंग थी, यानी बहुत स्ट्रॉन्ग डिजायर थी कि मुझे कुछ खाना है, मुझे भूख लगी है। And those things gnawed my insides. Gnawed यानी बाइट समथिंग, अंदर ही अंदर चूहे जैसे काट रहे थे इनके इनसाइड, इनके पेट में कि मुझे खाना है। तो ये बेचारी उस वक्त एक दुविधा, एक किसी कन्फ्लिक्ट में आ गई कि यार एक तरफ बहुत भूख लगी, एक तरफ मदर की डेथ हो गई है, मदर की डेथ पर खाऊंगी तो लोग क्या बोलेंगे, अरे भाई खाना मांग रही है इतनी, तो बहुत ग्रीडी है। तो एक दुविधा में आ गई वो बेचारी, बहुत कॉन्फ्लिक्टिंग, uh, व्यूज उसके दिमाग में आने लगे। Even today I mistake the different kinds of hunger inside me and this is something that shows up in my work. तो आज भी जब कुमुदिनी इतनी बड़ी डांसर कोरियोग्राफर बन चुकी है, इनके अंदर डिफरेंट काइंड्स ऑफ हंगर है, यानी इनके अंदर आज भी भूख है कि मैं कुछ अच्छा काम करूं या कुछ अच्छा पीस, अच्छा डांस फॉर्म क्रिएट करूं, और यही चीज़ मेरे काम में हमेशा दिखाई देती है। It shows up in my work. The dangling arms find expression in my choreography. Dangling का मतलब हैंगिंग। तो कह रही है जो मेरी मदर के डेथ के टाइम मेरे जो आर्म्स इस वक्त डैंगलिंग हैंग हो रहे थे, वो आज की डेट में मेरी कोरियोग्राफी में एक एक्सप्रेशन बन गया है। यानी वो उस वक्त कंफ्यूज थी, दुविधा में थी या एक कॉन्फ्लिक्ट में थी कि मैं खाऊं या अपनी माँ की मौत पे रोऊं, एक कंफ्यूजन उसके, और इन सब चीज़ों की वजह से उसने अपनी फीलिंग्स को दबा दिया, अपनी भूख को अंदर ही अंदर दबा दिया। तो इन दुविधा और कॉन्फ्लिक्ट, तो ये दुविधा और जो कॉन्फ्लिक्ट है ये एक तरीके का प्ले या एक डांस पीस बनाया था। तो जो दुविधा है, जिसका मतलब इंग्लिश में कॉन्फ्लिक्ट होता है, ये एक तरीके का डांस पीस बनाया था, यानी कि एक प्ले बनाया था जिसका नाम ही दुविधा उसने रखा, कुमुदिनी ने। तो कह रही कि मेरे इस वाले डांस पीस में I examine the plight of a middle class woman who is chained to the traditions of Indian life. तो कहती है मैंने इस पूरे डांस में क्या दर्शाया, प्लाइट दिखाई मैंने, यानी एक डिफिकल्ट सिचुएशन दिखाई हिंदुस्तानी मिडिल क्लास वुमन की, जो इंडियन ट्रेडिशंस और रीति रिवाजों में चेन्ड यानी बंध के रह जाती है, वो दिखाया था उसने। She is restricted to domestic circles, is forbidding from wearing sleeveless blouses. तो वो अपने डोमेस्टिक, अपने घरेलू मैटर्स में इतना ज़्यादा रिस्ट्रिक्ट, इतना ज़्यादा बंध चुकी है कि वो अपनी मन मर्जी का कुछ नहीं कर सकती, वो एक स्लीवलेस ब्लाउज तक नहीं पहन सकती अपनी मन मर्जी का। Must wear her hair in bun, और उसके बाल कभी खुले नहीं होने चाहिए, उसके बाल हमेशा बन यानी जूड़ा बंधा होना चाहिए।
And must cater to her husband. Cater मतलब to provide food and take care. और ये जो हिंदुस्तानी घरेलू मामलों में जकड़ी हुई जो मिडिल क्लास वुमन है, ये ऐसी होनी चाहिए जो अपने हस्बैंड को हमेशा खाना बना के खिलाए और उसकी हमेशा टेक केयर करे। तो ये सारी चीज़ें उसने दिखाई अपने प्ले में, जिसका नाम था दुविधा या फिर जिसको इंग्लिश में हम कॉन्फ्लिक्ट कहते हैं। Yet, from a small window, she sees the newspaper man waving images of a woman with a bold streak of white in her short hair, who wears sleeveless blouses and surrounded by men who listen to her intently, is widowed but wears colorful saris. Intently का मतलब क्या होता है? सीरियसली, ध्यान से। तो कहती है कि ये जो इंडियन वुमन है, ये इतनी ज़्यादा घरेलू प्रॉब्लम्स में बेचारी परेशान है, एक द, अपनी फीलिंग्स को उसने दबा के रखा है अंदर ही अंदर, लेकिन येट फिर भी जब वो अपने घर की छोटी सी खिड़की के बाहर देखती है तो वो देखती है एक न्यूज़पेपर मैन जो है एक न्यूज़पेपर वेव कर रहा है, यानी इस तरीके इस तरीके से हिला रहा है, और उस न्यूज़पेपर में एक दूसरी औरत की फ़ोटो है जो एग्जैक्टली उसकी ऑपोजिट है। जहाँ इसको जूड़ा बना के रखना पड़ता है, उस न्यूज़पेपर में जिस औरत की फ़ोटो है उसके शॉर्ट हेयर है और एक बोल्ड स्ट्रीक ऑफ वाइट है, यानी कि एक इतना पैच वाइट कलर का करा हुआ है इस तरीके से, जैसे कि हमारी first Indian prime minister Indira Gandhi ji का इसमें वर्णन किया है, यानी इसमें डिस्क्रिप्शन बताया कि जो न्यूज़पेपर में फोटो थी वो पीएम ऑफ इंडिया की फोटो थी, वो बिल्कुल उसके ऑपोजिट थी, शॉर्ट हेयर थी, उन्होंने बाल एक स्ट्राइप स्ट्रीक कलर करके रखा था वाइट कलर का। वो स्लीवलेस ब्लाउज नहीं पहन पाती है, लेकिन उस तरफ ये जो लेडी है ये स्लीवलेस ब्लाउज भी पहन सकती है। इस लेडी के आसपास सिर्फ इसका हस्बैंड होना चाहिए, लेकिन इस लेडी के आसपास बहुत सारे मेन हैं जो उसकी बात इंटेंटली सीरियसली सुनते हैं, जो ये ऑर्डर देती हैं वो सारे वो ऑर्डर्स सुनते हैं। और इस तरफ ये अपने हस्बैंड की एक दासी बन के रह गई है, उसका आ, उसी उसी की बातें मानती है, लेकिन ये ऑर्डर दे रही है सारे आदमियों को। इज़ विडोड, ये विडोड है यानी इनके हस्बैंड की डेथ हो चुकी है, बट स्टिल ये कलरफुल साड़ी पहनती है। और इंडियन वुमन अगर उसके हस्बैंड की डेथ हो जाती है तो उसको वाइट साड़ी पहनने को देते हैं, तैयार नहीं हो सकती वो बेचारी। Moreover she commands the country with millions of people. Also ये जो हिंदुस्तानी औरत है ये घर में सब इसको दबाते हैं, और ये औरत जो है पूरे हिंदुस्तान को डोमिनेट करती है, दबाती है और अपने ऑर्डर्स देती है, कमांड देती है मिलियंस ऑफ पीपल को अपनी कंट्री में। Yet, while the woman looking out of the window is intrigued by this image, she experiences conflicting emotions. Intrigued का मतलब क्या होता है? To arise curiosity in something. तो ये जो वुमन है, ये जो इंडियन वुमन है, जब अपनी खिड़की के बाहर न्यूज़पेपर में मैन को एक न्यूज़पेपर हिलाते हुए देखती है और देखती है इंदिरा गांधी की फोटो है, तो ये बेचारी इंट्रीग्ड है, यानी क्यूरियस हो गई है, जानने के लिए इच्छुक है कि ऐसा क्यों। एक तरफ मैं एक हिंदुस्तानी औरत जो घर में दबके रह गई है, एक तरफ ये हिंदुस्तानी औरत जो पूरी दुनिया को चला रही है। तो इतना ज़्यादा कंफ्लिक्टिंग इमोशंस आते हैं इस बेचारी इंडियन वुमन के माइंड में कि पूछो मत। यानी इसको समझ नहीं आ रहा कि इतना ज़्यादा अलग हम दोनों क्यों चल रहे हैं। वो भी औरत है हिंदुस्तानी, मैं भी औरत हूँ हिंदुस्तानी, लेकिन मेरा एनवायरनमेंट बिल्कुल अलग, इसका एनवायरनमेंट बिल्कुल अलग। The character in Duvidha is torn between two lives. तो ये जो कैरेक्टर है, इंडियन वुमन का जो कैरेक्टर है दुविधा नाम के कुमुदिनी के प्ले, डांस प्ले में, ये टोन है, ये बेचारी एक तरीके से, ये जो हिंदुस्तानी औरत है चिर गई है बीच में से दो लाइव्स, दो जिंदगियों के बीच में। She feels an emptiness within her but is not sure what is in hungry for. ये औरत जो हिंदुस्तानी औरत है कहीं ना कहीं अंदर ही अंदर भूखी है, एम्प्टी है, खाली है, इसके अंदर, इसके अंदर खालीपन है, लेकिन इसको पता नहीं है कि ये जो खालीपन है, जो भूख है मेरे अंदर, वो किस चीज़ की है। What kind of life she wants. ये बेचारी बोल ही नहीं पा रही कि किस तरीके की लाइफ ये जीना चाहती है, क्योंकि घर और हस्बैंड और फैमिली और बच्चों के प्रेशर में बेचारी दब के रह गई है। This is something I have felt often. अब कुमुदिनी कहती है यही एक चीज़ है जो मैंने भी अपनी लाइफ में फील करी है। Yet now that I have so much behind me, I am more certain of where to place my hands. पर कहती पर आज मेरी लाइफ में there is so much behind me, मैंने अपनी लाइफ में पीछे बहुत कुछ छोड़ आई, मैं बहुत कुछ मैंने भी इस तरीके से फील किया अपनी लाइफ में, but I am more certain. Certain यानी आप किसी चीज़ को लेके श्योर हो, of where to place my hands. तो अब ये इस पॉइंट ऑफ टाइम पे लाइफ में कुमुदिनी अब जब बड़ी हो गई है, इतनी बड़ी फेमस कोरियोग्राफर डांसर बन गई, तो कहती है मुझे पता है, मैं सर्टन हूँ, मैं श्योर हूँ where to place my hands, यानी कि कहाँ पे क्या बोलना है, कहाँ पे क्या करना है, where to place my hand यानी कहाँ क्या करना है, किस डांस फॉर्म में क्या दिखाना है, कहाँ पे डिसिप्लिन शो करना है, अपना एटीट्यूड, कैरेक्टर, बिहेवियर कैसे कहाँ दिखाना है सिचुएशन के हिसाब से। कहती है मुझे अब सब पता है क्योंकि मैंने भी यही सब चीज़ फील करी अपनी लाइफ में। So children, here we come to the end of this part 1 of this chapter. मैंने इस पूरे ऐसे को दो पार्ट्स में डिवाइड किया हुआ है, पार्ट 1 एंड पार्ट 2। तो यहाँ पे मैं अपना पार्ट 1 खत्म करती हूँ एंड डू नॉट फॉरगेट कि आप मेरे पार्ट 2 का वीडियो देखिए क्योंकि वो भी मैं आपके लिए जल्द रिलीज करूँगी। तब तक लिए bye bye and take care.